पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
Bihar में राजनीतिक संकट को लेकर के कई तरह की बातें कही जा रही थी और आपको पता होगा कि 28 तारीख से पहले जिस तरह से Bharat Live ने आपको एक एक बात की कमेंट्री करके सुनाई कि किस तरह से Bihar की राजनीति आखिर मूवमेंट कर रही है और क्या इसका परिणाम होगा, ये सारी बातें हमने आपको बताई थी। लेकिन इसके साथ साथ हमने ये भी आपको बताया था कि इस सरकार के लिए आसान नहीं होगा बहुमत साबित करना और टिके रहना। हालांकि ये कहा जा रहा था कि भारतीय जनता पार्टी की केंद्र में सरकार है, इसलिए उसकी जिम्मेवारी ज़्यादा बन जाती है, Bihar में सरकार कैसे स्थिर रहे। इन सारी बातों को लेकर के अब सरकार ने शपथ ग्रहण कर लिया है। नीतीश कुमार एक बार फिर से नौवीं बार मुख्यमंत्री की, अ, का शपथ ले चुके हैं और उनके साथ भारतीय जनता पार्टी के विजय कुमार सिन्हा और सम्राट चौधरी को उप मुख्यमंत्री का शपथ दिलाया गया है। इसके साथ साथ आठ लोगों को नीतीश कुमार के साथ यानी कुल नौ लोगों ने शपथ लिया है और शपथ लेने के बाद आज 28 तारीख से लेकर के आज तक की जो कहानी आपने देखी होगी, इस कहानी में बार-बार एक ही बात रिपीट की जा रही है कि आखिर ये सरकार, अ, मंत्रिमंडल का विस्तार क्यों नहीं कर रही है, विभागों का बंटवारा क्यों नहीं हो रहा है। रात के अंधेरे में विभागों को लेकर के इन नौ लोगों में, नौ मंत्रियों में विभागों का बंटवारा कर दिया गया और भीतर ही भीतर ये सभी कुछ इस तरह से चल रहा है जैसे अभी भी बहुत सारी चीज़ें बाकी हों। आपको बता दें कि एक तरफ जहां सरकार में बैठे लोग जो हैं या दल वो अपने तरफ से तैयारियां कर रहे हैं, तो वहीं कई बार विधानमंडल के सत्र का समय विस्तार करना, आगे बढ़ाना इस बात की तरफ इशारा करता है कि कुछ न कुछ टेक्निकल बातें जरूर हैं। इस टेक्निकल बातों को लेकर के जहां एक तरफ राष्ट्रीय जनता दल जो कि कल सरकार में थी और आज विपक्ष में एक मजबूत विपक्ष के रूप में खड़ी है, उसने अभी भी अपना उम्मीद नहीं छोड़ा है। तेजस्वी यादव ने कहा कि खेल तो अभी शुरू हुआ है, इसके मायने क्या निकाले जाएं, इस बात को लेकर के भी संशय और चर्चा दोनों चल रहे हैं। आपको बता दें कि एक तरफ जहां भारतीय जनता पार्टी और नीतीश कुमार की यह सरकार सब कुछ ठीक-ठाक है, इस बात को लेकर के अभी तक चर्चा का बाजार गर्म है, तो वहीं दूसरी तरफ आपको बता दें कि संशय भी लगातार बना हुआ है और इस संशय को और ज़्यादा बढ़ा दिया है जीतन राम मांझी ने। जीतन राम मांझी के कल के बयान और उस बयान के बाद एक निजी चैनल से बातचीत के दौरान सं-, जो बातें कही है जीतन राम मांझी ने, उन बातों के मायने अगर आप निकालें तो आपको साफ लगेगा कि नीतीश कुमार से भी ज़्यादा राजनीति और रणनीति जीतन राम मांझी कर रहे हैं। जीतन राम मांझी ने कहा है कि मंत्रिमंडल के विस्तार में देरी हो रही है, विभागों के बंटवारे में भी देरी हो रही है, लेकिन अगर मान लें कि ये संवैधानिक प्रक्रिया है या फिर विशेषाधिकार है मु-, मुख्यमंत्री का, तो ऐसी स्थिति में हमें भी कम से कम दो विभाग तो जरूर चाहिए, दो मंत्रालय तो जरूर चाहिए। इसको लेकर के आपको पता है कि उन नौ मंत्रियों के शपथ में उनके पुत्र संतोष सुमन भी शपथ ले रहे थे, लेकिन अपने एक विधायक को वो मंत्री बनाने के लिए लगातार दबाव बनाते रहे हैं। इससे पहले भी उन्होंने कहा था कि उन्हें दो मंत्रालय चाहिए और इतना ही नहीं, आने वाले लोकसभा चुनाव के लिए भी दो सीटों का वो डिमांड कर रहे हैं। बात यही नहीं है, इसके अलावे भी जीतन राम मांझी का दबाव इस बात को लेकर के भी है कि जब निर्दलीय को मिल सकता है उसके मन मुताबिक विभाग, तो हमें क्यों नहीं। इन सारी बातों के साथ उन्होंने एक बात और कही कि उन्हें तो मुख्यमंत्री बनने तक का ऑफर है। अब ये सारी बातें आप समझ सकते हैं कि जीतन राम मांझी ने किस तरह से वर्तमान स्थिति में बाजार का भाव देख करके अपना दाम बढ़ाया है, अपनी कीमत बढ़ाई है। ऐसी स्थिति में निश्चित रूप से नीतीश कुमार और भारतीय जनता पार्टी के लिए संशय की स्थिति जरूर बनी हुई है। इसी बीच में आपको बता दें कि अचानक से ये सब कुछ चल रहा था, इसी बीच सम्राट चौधरी को दिल्ली तलब किया गया है और सम्राट चौधरी के दिल्ली तलब करने के बाद चर्चा का बाजार गर्म है। बार बार ये पूछे जाने पर कि मंत्रिमंडल का विस्तार कब होगा, कोई माकूल जवाब किसी के पास नहीं है। नीतीश कुमार कहते हैं कि बहुत जल्द होगा, लेकिन कहीं ना कहीं ये पेंच अझुराया हुआ नजर आ रहा है। एक तरफ बोडिया बिस्तरा समेटने के लिए मांझी तैयार बैठे हुए हैं, तो वहीं आपको बता दें कि सम्राट को दिल्ली तलब किया गया है, इसका मतलब सरकार का संकट अभी दूर नहीं हुआ है। बारह तारीख को सरकार को फ्लोर टेस्ट से गुजरना होगा, क्योंकि वर्तमान जो विधानसभा के अध्यक्ष हैं अवध बिहारी चौधरी, उनके विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव की नोटिस भी जारी की गई है। अब देखना दिलचस्प होगा कि सम्राट चौधरी जब दिल्ली से आते हैं तो क्या मंत्रिमंडल विस्तार का वो पर्ची साथ में लेकर के आते हैं और जीतन राम मांझी के बयानों को किस तरह से भारतीय जनता पार्टी सहेजती, समेटती और उन्हें अपने पास रखती है। अगर ऐसा नहीं हुआ तो जीतन राम मांझी के बयानों से साफ नजर आ रहा है कि कभी भी जीतन राम मांझी झटका दे दें तो कोई बड़ी बात नहीं होगी। दूसरी तरफ ये भी कहा जा रहा है कि राष्ट्रीय जनता दल के साथ जिस तरह से नीतीश कुमार ने अपना नाता रिश्ता तोड़ा है, उसके बाद से कई अलग-अलग दल के जो विधायक हैं, या वो जदयू में हों या अन्य जगह, वो काफ़ी गुस्से में भी नजर आ रहे हैं। देखना दिलचस्प होगा कि आगे होता क्या है। इंतजार कीजिए सम्राट चौधरी के लौटने के बाद क्या कुछ निकल करके सामने आता है। जुड़े रहिएगा Bharat Live के साथ, हमारी कमेंट्री लगातार जारी रहेगी। बहुत बहुत धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।